हाई गाईज वेलकम बेक तो माई चैनल गाईज तोड़े आ एम शेरिंग बेरी सिंपल इजी एंड टेस्टी ड्राइफ फूट्स रोल रेसीपी ड्राइफ प्रूट्स रोल इस बेरी हल्दी एंड टेस्टी एंड इसमें भार पर एनरजी और प्रूटिन होते है इस तरह की इस रोल बनाने के लिए मैंने लिया है डेट्स इसे पहले से इस तरह कट कर रखी है वन कप डेट लिया है मैंने प्लेक सीट्स Amer skip ड्राय सीट्स मिन्स अप कप लिया है कर्ण में लिया है बैसे बारा इंजी लिया है अ पने अनजीर काट रहो Guys वीडियो पसंद आये तो प्लीज चैनल को सस्क्राइब करें लाइक करें And guys आप पहली बार मेरे चैनल के आये हैं तो प्लीज सस्क्राइब करें जरूर लाइक करें, शेयर करें और प्रेस्ट प्रेस्ट बेल आइकन तक कि मेरा वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक तरंद पहुंचे और इजी डिलिशिस इस तरह की रेसिपी आपको देखने मिले मैंने सारी आंजीर कट लगा दिया है यह देखिए गाइस अब मैं बादम बारी कट लगाओंगी इस तरह बारीक बारीक काट लगाना है त्योंकि इसे मैं ग्राइन करूंगी मैंने सारी बादम इस तरह बारीक कट लगा दिया है अपने इसे ग्राइन करूंगी यह देखिए गाइस मैंने बादम इस तरह पुरा पाउडर बना लिया है इस तरह पाउडर बनाना है बादम को अब इसे साइट में रखते है अब मैं ग्राइन करूंगी खैजूर एंड अंजीर गाइस यह एक बार में ग्राइन नहीं होते है इसे दो बारा ग्राइन करना है तकि यह अच्छी तरह स्मूथ हो पेजूर एनांजीर ग्राइन हो गया है अब मैं इसे एक प्लेट में ट्रंस्पर कर रही हूँ इसे अच्छी तरह ग्राइन करना है तक ही रोल जब बनाएंगे और रोल अच्छी तरह बने यह देखिए गाइस इसी तरह स्मूथ पैस्ट होना चाहिए मैंने सारी खेजूर एंड अंजीर ग्राइन कर लिया है अपने इसे डखकन लगा कर रखती हूँ साइट में आप यहां मैंने एक पेण लिया है आप मैं रोस्ट करणगी mix seeds मैंने लिया है pumpkin seeds, sunflower seeds, water melon seeds, and flax seeds लिया है आप इसे low flame में इस तरह रोस्ट करना है 2-3 मिनित के लिए roast करना है mix it's roast हो गया है आप मैं इसे एक ब्लैट में transfer कर रहे हूँ यह दिखिया गाइस यह roast हो गया है आप again मैंने white sesame roast कर रहे हूँ इसे भी 1-2 मिनित के लिए roast करना है low flame में वाइट सेसे में रोस्ट भोग गया है अब इसे भी में प्लेट में रखती हूँ आप यहां मैंने खेजूर और अंजीर की जो स्मूथ पैस्ट बना के रखी थी अब मैं इसकी डो बनाऊंगी पहले हातों को अच्छी तरह दो लेना है मैंने हाथों को अच्छी तरह पहले दो लिया था अब मैं इसकी डो बना रही हूँ मैंने यहाँ एड किया है रोस्ट करके रहकी थी जो मिक सीट्स इसे मैंने एड किया है इसे ग्राइन नहीं करना इसी तरह एड कर देना है तकी दिखने में सुन्दर भी लगे और खाने में क्रंची भी लगे इसी तरह थोड़ा थोड़ा मिक सीट्स एड करना है एक साथ सारा एड नहीं करना है अब मैं एड कर रही हूँ जो मैंने ग्राइन करके राकी थी बादाम इसे मैं एड कर रही हूँ मैंने अलमोन पाॉडर इसलिए एड किया है तकी और डो बनाने में चिप चिपा भी ना हो और खाने में भी इसकी टेस्ट अच्छी आईगी मैंने सुगारेट नहीं किया है सुगारेट नहीं करना है इस तरह आप बना कर देखिए ये हेल्दी भी बहुत होते है और सर्दी की सीजन में तो आप एक बार इसी तरह बना कर देखिए खाईए इसमें डेहर सारी प्रूटिन होते है और बच्चों की ब्रेन के लिए भी ये मैंने डो प्रिपेर कर लिया है अप मैंने लिया है सिल्बर फोल पेपर आप चाहो तो सिल्बर फोल पेपर भी ले सकते हो या बटर पेपर भी ले सकते हो जो आपकी पास है और आप ले सकते हो तरह सिल्बर फोल पेपर या बटर पेपर लेना है अगर आप बरतन में डो बना तब जिपकेगी नहीं इस तरह अगर आप सिल्बर पोल पेपर या बटर पेपर लेते हो तो मैं इसे राउन शेप देऊंगी आप अपना चोईस से शेप दे सकते हो या आपका अपना चोईस है मैं रोल शेप दे रही हूँ कम से कम इस तरह एक दो मिनिट रोल करना है तकि रोल अच्छी तरह बने आप यहां मैंने और एक सिल्बर पोल पेपर लिया है वाइट सेसे में जो मैंने रोष्ट करके रखी थी इसे मैंने इसी तरह राख दिया है अपमें रोल को इस तरह वाइट सेसे में के उपर रोल करूंगी तकि यह दिखने में सुंदर लगे और खाने में भी प्रेंची लगे इसी तरह अच्छी से वाइट सेसे में के उपर कोट कर लेना है दिरे दिरे इसी तरह कोट करते जाएए वाइट सेसे में के उपर ज्यादा प्रेशन नहीं देना इसी तरह हलकी हातों से वाइट सेसे में के उपर इसे कोट करते रहना है मैंने इसे अच्छी तरह कोट कर लिया है अपने इसे एक प्लेट में रख रही हूँ अपने इसकी कट लगा रही हूँ यह देखिए गाइस कितनी अच्छी रोल बनके तयार है आप चाहो तो इसे लड़ू भी बना सकते हो या रोल भी बना सकते हो किसी भी शेप में आप इसे बना सकते हो मैंने सारी ड्राइ फ्रूट्स रोल बना लिया है वेरी हल्दी एंट टेस्टी ड्राइ फ्रूट्स रोल बनके तयार है गाइस आप इस सर्दी में इसे जरूर बनाए चाहिए आपको यह रेसिपी कैसे लगी है गाइस कॉमेंट में बताए और वीडियो पसंद आए तो प्लीज चैनल को सस्क्राइब करें लाइक जरूर करें थैंक्स पर वाचिंग टेक केर बाई बाई